और 22 तारिख को जब वहाँ पे मंदिर का शुबारंब होगा तो उसके बाद हमारी कोशिश रहेगी कि आयोध्या के लिए ज्यादा से ज्यादा और ट्रेन हम लगा सकें ताकि लोगों में बहुत उत्सा है आयोध्या जी जाके रामलिल्ला के दर्शन करने के लिए तो प्रान प्रतिश्ठा के बाद हम कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा और ट्रेन के लिए उनका एक लेटर आया था उसके बाद हमने उनको फोन किया उन्होंने बताया कि कोई परिसरा परसनली इन्वाइट करने के लिए फाइनल इंविटेशन देने परसनली उनकी टीम आएगी वो तो आई नहीं लेकिन ऐसा कोई कोई बात नहीं उसमें लेटर में उन्होंने लिखा है कि बहुत जादा वी आई पी और वी वी आई पी आएंगे और इसलिए सुरक्षा को मद् अपनी धर्म पत्नी और अपने बच्चों के साथ और मेरे माता पिता को भी बहुत ज्यादा चाव चड़ा हुआ है कि हमें जाके रामलला जी के दर्शन करने हैं तो अपने माता पिता अपनी धर्म पत्नी अपने बच्चों के साथ में जाऊंगा बाद में चले जाएंगे मतलब उन्होंने का था कोई देने के लिए आएगा अबी कोई आए नहीं लेकिन परफिक नहीं काइ़ लेकिन अफे फ़रक्यण परता हम बाद में सबर motor不是 यह परिवार को जब वहां मंदिर का शुबारंब होगा तो उसके बाद हमारी कोशिश रहेगी कि आयोध्या के लिए ज्यादा से ज्यादा और ट्रेन हम लगा सकें ताकि लोगों में बहुत उत्सा है आयोध्या जी जाके रामलिल्ला के दर्शन करने के लिए तो प्रान प्रतिष्ठा के बाद हम कोशि किया उन्होंने बताया कि कोई परसनली इन्वाइट करने के लिए फाइनल इंविटेशन देने परसनली उनकी टीम आएगी वो तो आई नहीं लेकिन ऐसा कोई कोई बात नहीं उसमें लेटर में उन्होंने लिखा है कि बहुत जादा वी आई पी और वी वी आई पी आएंगे और इसी लिए सुरक्षा को मद्य नजर रखते हुए एक ही व्यक्ति अलाउड है वहाँ पर अभी इस टाइम जाना तो एक तो फाइनल इंविटेशन का मुझे नहीं पता कोई आया नहीं तो कोई बात नहीं लेकिन मैं चाहता हूं कि अपनी धरम पत्नी और अपने अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें